नमस्कार, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है हमारे देश में Agniveer Yojana को लेके काफ़ी बड़ा मुद्दा बना हुआ है, तो उससे संबंधित एक लेटेस्ट अपडेट जारी की गई है कि Agniveer Yojana में काफ़ी बड़ा बदलाव किया है भारत सरकार और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने। तो क्या बदलाव किया है, क्या इसमें चेंजेस आए हैं, क्या आपको छूट मिलने वाली है, तो हर एक चीज़ डिस्कस करेंगे अभी तक जो चेंजेस हुए हैं उनके बारे में। तो आप मेरे साथ आखिरी तक बने रहें। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप हमारा व्हाट्सअप और Telegram group ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब बात करते हैं Agniveer Yojana में हुए बदलाव के बारे में कि क्या बदलाव हुआ है। सबसे पहले मैं बात करूं, ये आज के न्यूज़पेपर की कटिंग है, इसमें क्या बताया गया है कि गृह मंत्रालय का बड़ा फैसला, फिजिकल टेस्ट में मिलेगी छूट, पूर्व अग्निवीरों को केंद्रीय बलों की भर्ती में 10% आरक्षण लागू। अब ये क्या है, किन को आरक्षण मिलेगा? जैसे कि आपको पता है चुनावों में भी काफ़ी बड़ा मुद्दा रहा था, विपक्ष का हमेशा मुद्दा रहा है कि Agniveer Yojana को परमानेंट भर्ती की तरह की जाए, क्यों आप दो तरह के देश में सैनिक नए बनाओ। ये भर्ती 4 साल की थी, उसके बाद बहुत सारे कैंडिडेट निराश हो रहे हैं कि हमें परमानेंट नौकरी मिलनी चाहिए, हम 4 साल के बाद क्या करेंगे। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए केंद्रीय गृह मंत्रालय होम मिनिस्ट्री ने एक फैसला लिया है कि जो agniveer भर्ती है उनके 4 साल पूरे होने के बाद कोई कैंडिडेट अगर हमारी केंद्रीय बलों की भर्ती है, जैसे एसएससी जीडी की भर्ती हो गई, इसमें क्या हो गया, सीआरपीएफ हो गया, बीएसएफ हो गया, आईटीबीपी हो गया, ये जो केंद्रीय बलों की जो भर्ती है, जो कांस्टेबल पदों की भर्ती है, सशस्त्र सीमा बल हो गया, असम राइफल हो गया, कोई सी भर्ती है, इनके अंदर इनको 10% छूट दी जाए, मतलब 10% सीटें इन लोगों के लिए फिक्स की जाए। पहली बात तो यही है। दूसरी बात क्या हुआ है कि इन्हें फिजिकल टेस्ट नहीं देना होगा। अगर आपने रिटन टेस्ट क्वालिफाई कर लिया ओनली, अगर आपने एग्जाम पास कर लिया तो आपको रिटन टेस्ट, अ, पास कर लिया तो आपको फिजिकल नहीं देना। फिजिकल क्यों नहीं देना? क्यों आप ऑलरेडी आर्मी से ही आए हो, मतलब आप फिजिकली फिट हो तभी आर्मी में पहले थे, तभी तो थे, इसलिए आप आर्मी में से आए हो तो आप फिजिकली फिट हो, आपको कोई फिजिकल टेस्ट नहीं देना, ओनली आपको रिटर्न वगैरह ही पास करना होगा। दो बात ये हो गई। तीसरी बात क्या है कि चुनाव में नुकसान हुआ तो विपक्ष ने agnipath या जो Agniveer Yojana को लोकसभा में बड़ा मुद्दा बनाया है। माना जा रहा है इस योजना के कारण सत्तारूढ़ भाजपा को चुनाव में नुकसान उठाना पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान भाजपा में कम सीटें आई है, तो ये एक बड़ा कारण रहा है। नाराजगी रही है वहाँ के लोगों में। जैसे राजस्थान के 5 लोकसभा सीटें भी इधर के झुंझुनू है, चूरू है, सीकर है, नागौर, बाड़मेर, यहाँ भी काफ़ी सैनिक जाते हैं हमारे देश में, तो इधर से भी बीजेपी को हार मिली है। तो इन सब चीज़ों को लेके ये चीज़ें तैयार की जा रही है, आपको छूट दी जा रही है। अभी भी और भी बदलाव होने वाले हैं, जहाँ तक उम्मीद है कि और हो सकता है कुछ लोग बोले कि इसको ख़त्म ही की जाए, देश में दो तरह के सैनिक ना हो, सिर्फ एक ही तरह के सैनिक बनाए जाए। तो ये भी देखते हैं क्या और अपडेट इसके बारे में निकल के आती है। अभी तक तो यही अपडेट है। चलो कुछ तो इसमें फैसला लिया गया है, दस परसेंट सीटें रिजर्व की, फिजिकल नहीं देना है, ये सब चीज़ें तो कुछ छूटें मिलने जा रही है। जैसे ही इस भर्ती के बारे में कोई और अपडेट होगी तो मैं आपको ज़रूर अलग से वीडियो बना के इन्फॉर्म करूंगा। आप हमारे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद, धन्यवाद।